एक और जहां राज्य सरकार कोरोना संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए लगातार प्रयास कर रही है, वहीं दूसरी ओर संभाग के सबसे बड़े अस्पताल एमबीएस में कोरोना वायरस गाइडलाइन की धज्जियां उड़ाई जा रही है। कोरोना गाइडलाइन के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को भीड़भाड़ वाले स्थान से बचना चाहिए, वहीं मुंह पर मास्क होना चाहिए और एक दूसरे से निश्चित दूरी बनाए रखनी चाहिए। लेकिन कोटा एमबीएस अस्पताल में सरकार के आदेश व कोरोना गाइडलाइन के खुलकर अवहेलना की जा रही है। इसके लिए कहीं ना कहीं एमबीएस अस्पताल प्रशासन पूरी तरीके से जिम्मेदार है, क्योंकि मौसम परिवर्तन के साथ ही अस्पताल में आने वाले मरीजों की संख्या बढ़ चुकी है। ऐसे में पर्ची कटवाने से लेकर डॉक्टर को दिखाने और जांच करवाने और दवाई लेने के लिए भी मरीजों को व तीमारदारों को घंटों लाइन में खड़ा रहना पड़ता है। ऐसे में अगर एक भी व्यक्ति कोरोना संक्रमण प्रभावित हुआ तो सैकड़ों लोगों को अपनी चपेट में ले लेगा। इसके लिए पूरी तरीके से एमबीएस अस्पताल प्रशासन जिम्मेदार है, क्योंकि अस्पताल प्रशासन द्वारा पर्ची काउंटर की ना तो अतिरिक्त व्यवस्था रखी गई है, ना ही दवा काउंटरों की संख्या बढ़ा रखी है और ना ही ओपीडी में डॉक्टरों की। ऐसे में आप देख सकते हैं कि संभाग के सबसे बड़े अस्पताल में आने वाला व्यक्ति कितना कोरोना संक्रमण से सुरक्षित है, जबकि हाड़ौती से दो कैबिनेट मंत्री हैं, फिर भी अस्पताल की हालत काफी खराब है।